दोस्तो अक्सर आपने शॉपिंग सेंटर में इस परकार के टैग कपड़ों पर लगे होगे तो देखे ही होंगे अब ये है क्या और इसका यूज एंटी थैफ्ट के लिए क्यों करते हैं आज मैं आप से इसी के बावरें बात करने वाला हूँ नमस्कार दोस्तो मेरा नाम मोहित आप देखने टैग नंदन लट स्टार्ट दोस्तो शॉपिंग सेंटर में जो आप कपड़ों पर लगे टैग देखते हैं उन टैग को RFID टैग यानि Radio Frequency Identification टैग कहते हैं दोस्तो इस टैग में एक चिप लगी होती है जिसे हम Transponder भी कहते हैं दोस्तो होता यह है उन टैग में लगे Transponder चिप्स जैसे ही शॉपिंग सेंटर के गेट पर लगे उन दोनो RFID गेट के बीच से बाहर निकलते हैं तब उन गेट्स पर लगे RFID एंटीनास Radio Frequency सिगनल को Transponder चिप्स की तरफ फैकते हैं फिर Transponder चिप्स सिगनल को बापस Receiver की तरफ फैकता है जिससे सिश्टम को RFID टैग के होने का पता चल जाता है और अलारम बोल जाता है दोस्तो अगर RFID की बात करें तो इसका उप्योग हर जगा है जैसे अनिमल ट्रैकिंग में, उसकूलों में, स्टूडेंट के अटेंडेंस के लिए, टोल प्राजा पर फास्टेक के रूप में दोस्तो RFID टेकनलोजी की बात करें तो इसका इस्तमाल सबसे पहले जनवरी 1973 में मारियो डवलू कार्डलो दोरा किया गया था जिनके नाम पर पहला यूएस पेटेंट है जिसमें उन्होंने एक एक्टिव RFID टेक में रीडाइटेवल मेमोरी का अविशकार किया था उसी साल ही चारलेज वर्ल्टन जो की कैलिफोर्निया के एक बिजनसमें थे उन्होंने एक पेटेंट रिसीब किया जिसमें उन्होंने एक पैसिफ RFID टेक का इस्तमाल डोर को बिना किसी की के अनलॉक कर दिया था दोस्तो अगर हम RFID टेक की बात करें तो ये दो प्रकार के होते हैं पैसिफ RFID और Active RFID दोस्तो पैसिफ RFID टेक की बात करें तो ये बैटरी की पावर को प्योग नहीं करता यह RFID टेक रीडर से निकलने वाली Electromagnetic Wave का प्योग पावर के लिए करता है यह RFID टेक सस्ते होते हैं क्योंकि इनमें बैटरी को प्योग नहीं होता दोस्तो Active RFID टेक की बात करें तो ये बैटरी की पावर को प्योग करता है यह RFID टेक अपने खुद के सिगनल को लागातार ब्राटकार्ट करता रहता है ये RFID टैग महंगे होते हैं लेकिन इनकी इडिट करने की लिमिट पैसिफ टैग से ज़्यादा होती है दोस्तों मेरे हिसाब से आप सब को समन में आ गया होगा RFID क्या है इस कौपियों कहा होता है Active RFID टैग, Passive RFID टैग क्या होते है इसी के साथ अगर आप कोई है वीडियो पसंद दे तो से लाइक कीजिए शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले तो मिल तकली वीडियो में गुड़ बाई